आज मैं आपको बताऊंगा msword में ए से लेकर जेड तक शॉर्टकट की। सबसे पहले मैंने क्या किया, कंट्रोल ए से अपने डेटा को सिलेक्ट कर लिया। उसके बाद होती है मेरी कंट्रोल बी, कंट्रोल बी से बोल्ड हो गया। अब उसके बाद मुझे करनी है कंट्रोल सी। मैंने क्या किया, अपने डेटा को सिलेक्ट किया, कंट्रोल सी से कॉपी किया और जहाँ भी मुझे पेस्ट करना है मैंने इसको वहाँ पे कंट्रोल we कर दिया। सी के साथ ही वी चलती है। उसके बाद होती है मेरी कंट्रोल डी। जैसे मैंने डेटा को सिलेक्ट किया, कंट्रोल डी कर दिया तो मेरे फॉन्ट का ऑप्शन खुल जाएंगे, फॉन्ट कलर, फॉन्ट साइज जो भी आप देना चाहते हो वो खुल जाएंगे। उसके बाद होती है मेरी कंट्रोल ई। कंट्रोल ई से क्या होता है, मेरा डेटा सेंटर में आ जाता है। आप देख सकते हो मेरा डेटा सारा सेंटर में आ गया है। उसके बाद होती है कंट्रोल एफ। कंट्रोल एफ क्या करती है, मैं यहाँ से लिखना चाहता हूँ वीडियो, आप देख सकते हो मेरा सारा डेटा जो भी मैंने यहाँ लिखा उसने वहाँ पे इसको फाइंड कर दिया। उसके बाद होती है मेरी कंट्रोल जी। कंट्रोल जी से क्या होता है, जैसे मैं पेज नंबर टू पे जाना चाहता हूँ या थ्री पर जा-, जाना चाहता हूँ, उतने मेरे पेज होने चाहिए, मल्टीपल पेजेस में मैं जाने के लिए कंट्रोल जी प्रेस करता हूँ। उसके बाद होती है मेरी control H. Control H basically क्या करती है, आ, रिप्लेस करती है। मैंने कंट्रोल एच किया, मैं क्या चाहता हूँ जहाँ पर मेरे यू है इस लेटर के अंदर, जहाँ भी मेरा यू है वहाँ पे मेरा यूवर्स आ जाए। तो क्या करेगा, रिप्लेस ऑल करूंगा, जहां जहां पे यू था वहां पे यूवर्स आ गया। बत्तीस जगह रिप्लेसमेंट हुई है। उसके बाद है मेरी कंट्रोल आई। कंट्रोल आई से क्या होता है, मेरा डेटा रिकर्सिव होता है। मैंने सिलेक्ट किया, कंट्रोल आई से क्या किया, मैंने इसको रिकर्सिव कर दिया। उसके बाद होती है मेरी कंट्रोल जे। कंट्रोल जे से क्या होता है, जस्टिफाई होता है। आप देख सकते हो कंट्रोल ए से सिलेक्ट किया मैंने और जैसे ही कंट्रोल जे करूंगा ये मेरा जो पीछे की लाइन सारी एक साथ मैच होके आ जाएगी। देखो आप देख सकते हो लास्ट में कंट्रोल जे किया तो मेरी सारी एक साथ एक ही सीरियल में आ गई। उसके बाद होती है मेरी कंट्रोल के। कंट्रोल के क्या करती है, हाइपरलिंक का काम करती है। जैसे मैंने लिखा यहाँ पे गूगल और मैंने इसको सिलेक्ट किया, कंट्रोल के किया। अब मैं यहाँ पे लिखना चाहता हूँ डब्ल्यू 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 डॉट गूगल, जैसे लिखा आगे कोइन और ओके कर दिया। जैसे मैं कंट्रोल प्रेस करके, कंट्रोल को दबा के जैसे इस लिंक पे क्लिक करूंगा, मतलब आपको कंट्रोल को प्रेस करना पड़ेगा और मेरा आ, ये देख सकते हो मेरा आ, सर्च इंजन में जाके जो भी सर्च इंजन होगा वहां पे आपका गूगल लिख के गूगल की साइट खुल के आ गई। उसके बाद आता है मेरा कंट्रोल एल। डेटा को सिलेक्ट किया, कंट्रोल एल से मेरा डेटा लेफ्ट साइड में हो जाएगा। ठीक है, कंट्रोल are से राइट होता है, कंट्रोल एल से लेफ्ट होता है। उसके बाद होती है कंट्रोल एम। मैंने कंट्रोल एम किया तो इसने मेरा क्या किया, इंडेंट को इंक्रीज कर दिया। डिक्रीज करना है इंडेंट को, कंट्रोल के साथ शिफ्ट दबा के आपको एम प्रेस करना है, इंडेंट को डिक्रीज कर देगा। ठीक है, उसके बाद होती है कंट्रोल एन। कंट्रोल एन आपको पता ही है न्यू पेज के लिए होता है। कंट्रोल ओ से हम अपनी फाइल को, जो भी आपकी फाइल है आप उसको ओपन कर सकते हो।
कंट्रोल पी होती है हमारी प्रिंट निकालने के लिए होती है। जैसे मैं कंट्रोल पी प्रेस करूंगा मेरे को प्रिंट निकालने की आ जाएगी। Control Q M S Word में होती ही नहीं है। कंट्रोल are से क्या होता है, राइट करने के लिए। अब देखो राइट, मेरा डेटा सारा राइट में आ गया है। कंट्रोल एस से मैं अपनी फाइल को यहाँ पे इजीली सेव कर सकता हूँ। कंट्रोल टी से क्या होता है, अब कंट्रोल टी से क्या होता है आप देख सकते हो टैब इंक्रीज हो रहे हैं मेरे, हो रहे हैं टैब, मतलब उसकी पोजीशन चेंज हो रही है। अगर मुझे डिक्रीज टैब करने हैं, कंट्रोल के साथ शिफ्ट दबा के टी करूंगा तो मेरे टैब डिक्रीज हो रहे हैं। मतलब कंट्रोल टी करूंगा तो इंक्रीज टैब होंगे, कंट्रोल शिफ्ट टी करूंगा तो डिक्रीज टैब होंगे। उसके बाद होती है कंट्रोल यू, यू से मेरी अंडरलाइन होती है, control U for underline. Control V मैंने आपको बता दी थी। कंट्रोल डब्ल्यू से मेरा ये जो है आ, ये डॉक्यूमेंट ये बंद हो गया, तो क्लोज हो जाएगा मतलब। उसके बाद होती है कंट्रोल एक्स, जैसे मैंने अपने डेटा को सिलेक्ट किया, कंट्रोल एक्स कर दिया, ये कट हो गया। अब मैं इसको जहाँ भी पेस्ट करना चाहता हूँ मैंने कंट्रोल we कर दिया। उसके बाद होती है कंट्रोल जेड, मेरा अंडू होती है, और कंट्रोल वाई रीडू होती है, आपको ये पता ही है। ये थी ए से लेकर जेड तक शॉर्टकट की। Thank you.